दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Xiaomi, Redmi and Poco smartphone की होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन में HyperOS की एक नई विजिट आई है उसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, पहले आपको होम स्क्रीन कुछ इस टाइप के देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू विजिट देखने को मिलती है, साथ ही लॉक स्क्रीन में भी आपको एक डिफरेंट टाइप की विजिट देखने को मिलती है। एंड फोंट आपके सामने काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है एंड बॉटम में आपको डिफरेंट टाइप का वॉलपेपर देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, एंड तक वॉच करना एंड बहुत सारे फीचर्स आपको बताने वाला हूँ। कस्टम वॉलपेपर भी आप यहाँ पे ऐड कर पाओगे, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं इन सभी फीचर्स को आप अपने स्मार्टफोन में कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। अब देखो बात करते हैं सबसे पहले होम स्क्रीन के बारे में। तो होम स्क्रीन आप देख सकते हो कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे मैंने वॉलपेपर ऐड कर रखा है। वॉलपेपर के साथ आप यहाँ पे देख सकते हो एक कुछ इस टाइप की आपको विजिट देखने को मिलती है। देखने में यार काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग विजिट है एंड फॉन्ट आपको जो देखने को मिलती है वो एक न्यू फॉन्ट ऐड करके दी जाती है। आइकन्स आप देख सकते हो कंप्लीट आपको चेंज देखने को मिलेंगे। सिस्टम आइकन्स एंड जो थर्ड पार्टी ऐप्स आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वो सभी यहाँ पे चेंज हो जाएंगे। अब देखो नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे कंट्रोल UI देखने को मिलेगा। आप देखो यहाँ पे आपको प्योर HyperOS का कंट्रोल UI देखने को मिलता है। कंप्लीट टोगल्स में आप देख सकते हो कलर आपको जो देखने को मिलता है प्योर HyperOS वाला देखने को मिलता है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपके सामने UI देखने को मिलता है। डाउन करोगे आपके सामने ऐसा देखने को मिलेगा एंड अप करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप के आपके सामने टोगल्स देखने को मिलेंगे। कंप्लीट टोगल्स यहाँ पे चेंज हो जाता है एंड सॉफ्ट आपके सामने एनिमेशन क्रिएट होगा। अब देखो नेक्स्ट फीचर की बात करें तो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे देख सकते हो स्टेटस बार देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो नेटवर्क्स का लोगो भी आपके सामने यहाँ पे चेंज हो जाएगा। काफ़ी अच्छा फीचर है। उसके बाद अब देखो नेक्स्ट फीचर की बात करें तो आपको सिस्टम UI कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अब देखो सिस्टम UI में आपको ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। अब देखो नेक्स्ट फीचर की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो वॉलपेपर के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो वॉल्यूम बार देखने को मिलता है काफ़ी अच्छा लुक देखने को मिलता है। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कंप्लीट यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तीनों में आपको ये वाला फीचर देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा फीचर है। उसके बाद अब बात करते हैं मेन फीचर यानी लॉक स्क्रीन के बारे में। तो लॉक स्क्रीन को आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसे देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, उसमें आपको एक डिफरेंट विजिट के बारे में बताया था, बट ये वाली विजिट थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे आपको टॉप में एक कैलेंडर देखने को मिलता है, साथ ही यहाँ पे टेम्परेचर का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो विजिट आपको मैंने दिखाई थी कुछ ऐसे देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपके सामने जेस्टर बार देखने को मिलता है जो कि डार्क एंड लाइट यहाँ पे ऑटोमेटिक होता रहता है, आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे एक वॉलपेपर देखने को मिलता है। अब देखो मेरी बात आप ध्यान से सुनना, अगर आपको कस्टम वॉलपेपर भी ऐड करना है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, बट उसको ऐड करने के लिए आपको पहले तो क्या करना पड़ेगा, थीम को डाउनलोड करना पड़ेगा। थीम को डाउनलोड करने के लिए थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना। ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना है, ब्लैक एंड व्हाइट के नाम से आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पे क्रिएटर का नेम देख सकते हो। 20 MB की आपको थीम देखने को मिलेगी, तो डाउनलोड करके अप्लाई कर देना। अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पे my account वाले ऑप्शन में जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद कस्टमाइज थीम के ऊपर क्लिक करना।
Then lock style का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे क्लिक करना। अब देखो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है कस्टमाइज का, तो यहाँ पे क्लिक करना। अब यहाँ पे आपको तीन फीचर देखने को मिलेंगे, बट आपको जो देखो कस्टम वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलता है, फर्स्ट नंबर पे देखने को मिलेगा कस्टम वॉलपेपर सेटिंग, तो इसको आप ऑन कर देना। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे सेकंड नंबर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप वॉलपेपर सेलेक्ट कर पाओगे। यहाँ पे क्लिक करना के बाद आपके सामने गैलरी वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, तो सिंपल यहाँ पे क्लिक करके कोई भी वॉलपेपर आप सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद अब देखो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद लॉक स्क्रीन में आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपके सामने वॉलपेपर देखने को मिलेगा। अब देखो यहाँ पे जो विजिट देखने को मिलती है वो वॉलपेपर के ऊपर आ जाएगी एंड वॉलपेपर आपको पीछे देखने को मिलेगा। अब देखो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी एक ऐसा वॉलपेपर सेट करना जो कि विजिट के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट हो जाए एंड विजिट भी यहाँ पे दिखे एंड यहाँ पे जो वॉलपेपर आपको उन्होंने सेट किया है वो भी यहाँ पे दिखे। तो काफ़ी अच्छा फीचर है, तो ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर पाओगे। ये वाला फीचर एक नॉर्मल फीचर है, तो इसको आप ऑफ कर देना। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसी और Xiaomi videos in future में देखना चाहते हो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।